तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम मनीष है और भाई स्वागत है आप सब लोगों का चैनल पे जो है दोबारा से। और आज जो था भाई हम लोग बात करने वाले हैं बेस्ट लैपटॉप अंडर पच्चीस हज़ार, अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब देखो यहाँ पे जो था भाई अमेजोन के ऊपर सेल भी चल रही है, तो मैंने सोचा कि भाई एक बजट वाली वीडियो बना देते हैं जहाँ पे बजट जो है पच्चीस हज़ार रुपये होगा। और भाई यहाँ पे जितने भी लैपटॉप मैंने सेलेक्ट करे हैं ना, उन सब के ऊपर जो है डील चल रही है। अब देखो हो सकता है तुम इस वीडियो को लेट देख रहे हो तो हो सकता है भाई डील जो है खत्म हो जाएगी, पर अगर तुम अभी देख रहे हो भाई तो तुम्हें जो है डील में जितने भी लैपटॉप है देखने के लिए सारे जो है मिल जाएंगे। तो वीडियो को जो है इस एंड तक देखना, सब कुछ जो है डिटेल में बताने वाला हूँ। और भाई हमारे चैनल पे इसी तरह का लैपटॉप रिगार्डिंग कंटेंट आता है तो भाई सब्सक्राइब जो होता है कर लेना। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट करते इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे भाई हम लोग क्राइटेरिया की, मतलब पच्चीस हज़ार रुपये लेकर जेब में निकलोगे तो क्या क्या जूता तुम्हें देखने के लिए मिल जाएगा। और भाई जो मैं क्राइटेरिया बताऊंगा ना तुम्हें यही लेना है भाई, बाकी नेहरू प्लेस में बंदे क्या बोल रहे हैं, बाकी यूट्यूबर्स क्या बोल रहे हैं, ठीक है भाई किसी की बात पे ध्यान मत देना, जो तुम्हारा भाई बोल रहा है सिर्फ उस बात पे जो है ध्यान दो। तो यहाँ पे क्राइटेरिया की बात करें तो भाई सबसे पहली चीज़ रैम को लेके आए तो आपको एट जी बी रैम जो था भाई इस बजट के अंदर मिल जाएगी। और आज के टाइम में एट जी बी रैम होनी बहुत ज़रूरी है, अगर एट से कम है तो भाई तुमको दिक्कत होगी। यहाँ पे स्टोरेज की बात करें, स्टोरेज में जो था भाई आपको एस एस डी जो होता है लेनी है और एस एस डी जो होता है मस्ट है। और यहाँ पे जो एस एस डी होती है भाई उसमें आपको एम डॉट टू वाला वर्जन लेना है, मतलब एम डॉट टू जो वेरिएंट होता है वो वाली एस एस डी लेनी है। तीसरी चीज़ जो था भाई यहाँ पे आपको सभी लैपटॉपों के अंदर विंडो देखने के लिए मिलेगी, अब चाहे वो विंडो टेन हो या विंडो इलेवन हो, मोस्ट प्रोबेबली जो होता है भाई विंडो इलेवन ही आज के टाइम में देखने के लिए मिलेगी। पर मैं ये बोलूँगा अगर टेन भी मिल रही है ना तो टेन को भी ले लो, वो भी कोई बुरी चीज़ नहीं है, ठीक है, तुम उसको जो है अपग्रेड कर सकते हो इलेवन के ऊपर, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो पच्चीस हज़ार के बजट में होनी चाहिए चाहिए। अब यहाँ पे बात करते हैं भाई laptops की। स्टार्ट करते हैं यहाँ पे हमारे पहले लैपटॉप से। और जो पहला लैपटॉप है यार वो आता है Lenovo की तरफ से, Lenovo V fifteen. Pricing की बात करूँ तो भाई पच्चीस हज़ार रुपये का जो था अमेजोन पे चल रहा है। और भाई ये जो प्राइस है ना डील का प्राइस है, हो सकता है भाई कुछ टाइम बाद ये प्राइस जो था छब्बीस से सत्ताईस हज़ार रुपये भी हो जाए। और यहाँ पे एक चीज़ यही बोलूँगा भाई सभी लैपटॉपों के ऊपर जो है डिस्काउंट अवेलेबल है अगर तुम क्रेडिट कार्ड से जो है बाय करोगे तो इस चीज़ को जो है ध्यान रखना। अपने चाचा मामा ताऊ अगर किसी का पास भी क्रेडिट कार्ड है भाई उसका यूज़ करो, तुम्हें डिस्काउंट अच्छा खासा देखने के लिए जो है मिल जाएगा। बात करते हैं इस लैपटॉप की स्पेक्स की, तो यहाँ पे जो सीपीयू देखने के लिए मिलता है भाई वो है N four five zero zero, two point eight gigahertz का जो होता है भाई स्पीड है और दो कोर का जो है सीपीयू है। और भाई ये जो है इंटेल का सीपीयू है। बात करते हैं यहाँ पे रैम की, तो एट जी बी की जो है D D R four RAM है और डुअल चैनल के अंदर हमें देखने के लिए मिलती है। टू फिफ्टी सिक्स जी बी की जो था भाई M dot two S S D है और यहाँ पे तुम एस एस डी को जो है अपग्रेड कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे तुम एस एस डी को जो है अपग्रेड कर सकते हो और रैम जो था हमें देखने के लिए मिल रहा है वो भी एट जी बी। जो यहाँ पे सी पी यू है ना, मैं ये बोलूँगा भाई ये वाला सी पी यू नॉर्मल कामों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, तुम इसके ऊपर थोड़ा बहुत ज़्यादा फोटोशॉप करना चाहते हो वो कर सकते हो। पर अगर तुम यहाँ पे भाई गेमिंग की और प्रीमियर प्रो की सोच रहे हो, मतलब वीडियो एडिटिंग करोगे तो भाई उस चीज़ के लिए जो था मत लेना, इतना ज़्यादा पावरफुल भी नहीं है।
तुम्हारे जितने भी नॉर्मल ऑफिशियल वर्क्स होते हैं और SCHOOL COLLEGE के जितने भी काम होते हैं वो जो होता है भाई करा देगा। ज़्यादा इस पर लोड डालोगे ना तो भाई दिक्कत होगी। बात करते हैं यहाँ पे डिस्प्ले की, तो 15.6 इंच की जो था भाई 1080p display है और 250 निट्स की जो है ब्राइटनेस है, जो कि भाई बाहर के एनवायरनमेंट में नॉर्मल है। विंडो 11 होम जो था हमें इसके अंदर देखने के लिए मिलती है और 38 what our की जो है बैटरी है, जो आपको 6 घंटे तक का बैटरी बैकअप देगी। तो गाइस मैं ये बोलूँगा वाला लैपटॉप जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और देखो ये लैपटॉप जो है एक रेपुटेड ब्रांड की तरफ से आता है, Lenovo की तरफ से आता है, इसलिए जो होता है स्पेक्स थोड़ी हल्की हैं। अब यहाँ पे जो मैं बाकी लैपटॉप बताऊंगा ना उनके अंदर जो स्पेक्स है ना वो और भी खतरनाक लेवल की है, ठीक है। तो आप लोग जो तो भाई डेफिनेटली इस लैपटॉप को चेकआउट कर सकते हो। भाई Lenovo का लैपटॉप है, वारंटी काफ़ी अच्छी है जो होता है आपको देखने के लिए मिलेगी वारंटी, और Lenovo की सर्विस जो होता है काफ़ी ज़्यादा अच्छी है हमारे इंडिया के अंदर। अब यहाँ पे बारी आती है भाई हमारे दूसरे लैपटॉप की, और जो दूसरा लैपटॉप है भाई वो बहुत ज़्यादा पावरफुल लैपटॉप है। इस लैपटॉप का नाम है भाई Chuwi हीरो बुक प्रो, और भाई ये जो था हीरो बुक सीरीज़ है Chuwi की। प्राइसिंग की बात करूँ तो भाई सोलह हज़ार रुपये जो था इसका प्राइस चल रहा है अभी डील के अंदर अमेजोन पे, पर भाई इसका रेगुलर जो प्राइस है वो बीस हज़ार रुपये चलता रहता है। बात करते हैं भाई यहाँ पे सीपीयू की, तो यहाँ पे भी जो था भाई सेम सीपीयू है, N four zero two zero two point eight gigahertz का जो था स्पीड है और दो कोर का जो था सीपीयू है। जो मैंने पहले वाला सीपीयू बताया था ना उसे थोड़ा सा जो था वीक है, ज़्यादा वीक नहीं, बस मुश्किल से मान के चलो आपको चार पाँच परसेंट का डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा। बात करते हैं यहाँ पे रैम की, तो एट जी बी की जो है रैम है, दो सौ छप्पन जी बी की M dot two S S D है, और यहाँ पे तुम एस एस डी को जो था भाई एक्सपेंड कर सकते हो, वन टी बी तक जो था बढ़ा सकते हो। डिस्प्ले की बात करूँ तो भाई ten eighty P I P S fourteen point one inch की जो है डिस्प्ले है। अब देखो इस वाले लैपटॉप की जो डिस्प्ले है ना वो I P S है, और भाई I P S panel जो होता है इस बजट में मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। अब मैं बोलूँगा भाई अगर तुम्हें बढ़िया डिस्प्ले चाहिए, मतलब डिस्प्ले थोड़ी बढ़िया क्वालिटी की होनी चाहिए, कलर्स अच्छे आने चाहिए, तो I P S यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, इसलिए लैपटॉप के साथ जो है जा सकते हो। बात करते हैं भाई यहाँ पे विंडोज़ की, तो विंडोज़ इलेवन होम जो था हमें इसके अंदर देखने के लिए मिलती है, और वही सेम बैटरी है, थर्टी एट what our की बैटरी, जो आपको छः घंटे तक का बैटरी बैकअप जो है देगी। तो गाइस इस वाले लैपटॉप को भी जो है डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। सभी लैपटॉपों के लिंक जो है नीचे दे रखे हैं, वहाँ पे जाके जो है चेकआउट कर लेना। अब यहाँ पे गाइस बात करने वाले हैं हमारे वीडियो के तीसरे लैपटॉप की, और जो तीसरा लैपटॉप है भाई वो आता है Acer की तरफ से, Acer स्मार्ट चॉइस। प्राइसिंग की बात करूँ तो भाई चौबीस हज़ार रुपये जो था इसका प्राइस है, डील के अंदर जो था देखने के लिए मिल रहा है। अब वैसे जो था भाई इसका प्राइस जो था सेम वही छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये डील के अंदर जो है सस्ता हो रखा है, और इसके ऊपर भी जो था भाई डिस्काउंट अवेलेबल है। बात करते हैं भाई यहाँ पे स्पेक्स की, तो भाई यहाँ पे हमें राइजन देखने के लिए मिलता है, Ryzen three two five zero U, दो कोर का जो होता है सीपीयू है, और थ्री पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ की होता है टर्बो स्पीड है। अब देखो यहाँ पे अगर तुम लोग थोड़ी बहुत गेमिंग करना चाहते हो तो भाई तीसरा लैपटॉप के साथ जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हमें राइजन का सीपीयू मिलता है और यहाँ पे हमें वेगा ग्राफिक्स भी देखने के लिए मिलते हैं। तो भाई तुम लोग जो था यहाँ पे कोई सा भी गेम अगर चलाना चाहते हो उसको जो था चला सकते हो। अब मैं ये नहीं बोलूँगा अल्ट्रा सेटिंग्स पर चल जाएगा, तुम्हें जो था भाई टेन एट्टी पी की बिल्कुल लो सेटिंग्स करके जो था चलाओगे तो ही जो था गेम चलेगा। यहाँ पे तुम जी टी फाइव को जो था थोड़ा बहुत जो था चला सकते हो अगर तुम खेलना चाहते हो।
बात करते हैं यहाँ पे रैम की, तो यहाँ पे जो था गाइस एट जी बी की जो था रैम हमें देखने के लिए मिलती है, जो कि थर्टी टू जी बी तक जो था भाई अपग्रेडेबल है। दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी जो था देखने के लिए मिलती है एम डॉट टू वर्जन वाली, और यहाँ पे हमें साटा स्लॉट भी देखने के लिए मिलता है। तो तुम लोग अगर अपग्रेड करना चाहते हो, मतलब हार्ड डिस्क लगाओगे इन फ्यूचर या स्टोरेज को बढ़ाना चाहते हो, तो यहाँ पे जो था भाई तुम लोग बढ़ा सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जो था हमको साटा स्लॉट जो था देखने के लिए मिलता है। अब यहाँ पे बात करते हैं इस लैपटॉप की डिस्प्ले की, तो यहाँ पे जो था भाई हमें फोर्टीन इंच की जो था एच डी डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है, और जो रेजोल्यूशन है वो सेवन सिक्सटी एट पी है। विंडोज़ इलेवन होम जो था देखने के लिए मिलती है। सेवन हार की जो था भाई यहाँ पे बैटरी बैकअप आपको देखने के लिए मिलता है, और एडिशनल फीचर्स में जो था भाई बिल्ट इन डुअल माइक है। अब देखो यहाँ पे जो इसकी डिस्प्ले है ना वो टेन एट्टी पी नहीं है, वो सेवन सिक्सटी एट पी है। तो भाई डिस्प्ले के मामले में जो था ये लैपटॉप थोड़ा सा जो था कमज़ोर है। अब यहाँ पे बात करते हैं एडिशनल फीचर्स की, तो भाई हमें डुअल माइक देखने के लिए मिलता है। तो भाई तुम लोग ऑफिशियल पर्पस के लिए जो है इस लैपटॉप को ले सकते हो, क्योंकि इसके अंदर जो है भाई डुअल माइक है। तो अगर तुम कोई भी जो होता है भाई ऑनलाइन गूगल मीटिंग जो होता है या जूम जूम कॉल मीटिंग कर रहे हो, तो भाई उसके अंदर जो आपकी आवाज़ है काफ़ी अच्छी तरीके से जो होता है जाएगी। तो ये जो फीचर है भाई ऑफिशियल पर्पस के लिए जो है बहुत ज़्यादा अच्छा फीचर है। और यहाँ पे मैंने जैसा बताया कि भाई इसकी बैटरी बहुत ज़्यादा लंबी है, तो भाई जिस बंदे को लंबी बैटरी वाला लैपटॉप चाहिए इसको चेकआउट कर सकता है। यहाँ पे सेवन हार की जो था हमको बैटरी देखने के लिए मिल रही है, तो डेफिनेटली जो था भाई इस वाले लैपटॉप को आप लोग चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पे बात करने वाले हैं भाई हमारे लास्ट और चौथे लैपटॉप की, और ये जो लैपटॉप है भाई ये भी CHUWI की तरफ से आता है, CHUWI COREBOOK। प्राइसिंग की बात करो तो भाई ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज़ जो था इसका प्राइस अभी चल रहा है डील के अंदर, और वैसे जो था भाई इसका जो नॉर्मल प्राइस है वो चौबीस पच्चीस छब्बीस हज़ार के अराउंड चलता रहता है। और ये जो लैपटॉप है भाई मेरी पर्सनल फेवरेट रिकमेंडेशन है, अगर मैं होता तो भाई मैं इसी लैपटॉप को खरीदता, क्योंकि भाई ये जो स्पेक्स प्रोवाइड कर रहा है ना वो बहुत नेक्स्ट लेवल की है। बात करते हैं भाई यहाँ पे सीपीयू की, यहाँ पे जो था भाई हमको I three देखने के लिए मिलता है, I three tenth generation one zero zero five G one, दो कोर चार थ्रेड का प्रोसेसर है, थ्री पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ की टर्बो स्पीड है। अब देखो ये वाला जो प्रोसेसर है ना थोड़ा सा जो था पावरफुल है, क्योंकि भाई यहाँ पे हमको थ्रेड जो था थोड़े ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं, तो थोड़े बहुत हैवी काम, मतलब बहुत ज़्यादा हैवी तो नहीं बोलूँगा, ये है कि थोड़ा बहुत मल्टीटास्किंग, थोड़ी बहुत यूट्यूब क्रोम ब्राउजिंग, मल्टीटास्किंग अगर करना चाहते हो वो सारी चीज़ें जो है भाई इसके ऊपर कर सकते हो। बात करते हैं यहाँ पे रैम की, तो एट जी बी की जो है रैम है जो कि थर्टी टू जी बी भी है जो होता है भाई अपग्रेडेबल है, तो आप यहाँ पे जो है रैम को भी अपग्रेड कर सकते हो। पाँच सौ बारह जी बी की M dot two S S D है। डिस्प्ले की बात करूँ तो भाई ten eighty P full H D fourteen inch I P S panel है, तो यहाँ पे भी जो था भाई हमको I P S देखने के लिए मिलता है। तो भाई कलर्स के मामले में ये लैपटॉप काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, और जो इसका रेजोल्यूशन है वो भी फुल एच डी है। तो भाई अगर तुम लोग मूवी वूवी देखने वाले हो, ठीक है, इसके ऊपर जो है देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया जो है तुम्हारा एक्सपीरियंस रहेगा। बात करते हैं यहाँ पे विंडोज़ की, तो विंडोज़ इलेवन होम जो है दे रखी है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ भाई यहाँ पे जो इसकी बैटरी है ना वो बहुत ज़्यादा बड़ी बैटरी है, 46.2 वाट आवर की बैटरी देखने के लिए मिलती है और जो कि आपको आठ घंटे तक का बैटरी बैकअप सपोर्ट करती है। मतलब भाई आठ घंटे का बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा होता है भाई, और ऐसे लैपटॉप के लिए जो था भाई बहुत अच्छी बात है। तुम लोग जो था भाई सेवन टू एट आवर्स तक का बैटरी बैकअप देखने के लिए मिलेगा, तो भाई लॉन्गिविटी समझ रहे हो, मतलब बहुत ज़्यादा देर तक जो था भाई इसकी बैटरी लास्ट करने वाली है। बात करते हैं यहाँ पे एडिशनल फीचर्स की, तो यहाँ पे जो था भाई हमें वाईफाई सिक्स देखने के लिए मिलता है और बैकलिट कीबोर्ड भी जो है देखने के लिए मिलता है। अब देखो बैकलिट कीबोर्ड जो होता है ना सबसे ज़्यादा यूनिक फीचर है, मतलब तुम्हारे जो कीबोर्ड की लाइट कीज़ होंगी उसमें लाइट जलेगी। और वाईफाई सिक्स जो होता है भाई मैं यूज़ कर रहा हूँ मेरे पीछे वाले कंप्यूटर के अंदर, भाई बहुत ज़्यादा अच्छी स्पीड है वाईफाई सिक्स की। तो भाई ये जो लैपटॉप है काफ़ी सारे डिसेंट फीचर्स के साथ आता है, लंबी बैटरी है, वाईफाई है, बैकलिट कीबोर्ड है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली जो था डेफिनेटली जो था भाई तुम लोग जो था इस लैपटॉप को चेकआउट कर सकते हो। ये जो वीडियो थी भाई यहीं पे खत्म हो जाती है और भाई यही थे best laptop under twenty five thousand. I hope जो था भाई आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो को यहाँ तक देख लेना तो यार लाइक कर देना, चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे कल की एक और नई वीडियो में।